Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश में एनएचएम के अंडर जो इस बार आउटसोर्स भर्ती होने वाली है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो उसके रिगार्डिंग ये तीसरी वीडियो है और लगातार जो प्रीवियस दो वीडियोस थी उन पे जो कमेंट्स आए जिसमें आप बहुत सारे प्रश्न पूछ रहे हो, तो उनके रिगार्डिंग हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो जैसे ही ये रिक्रूटमेंट नोटिस आया और इसको अलग अलग चैनल्स ने जो है वो शेयर किया यूट्यूब पे अलग अलग ग्रुप्स में, तो उसके बाद आपके बहुत सारे क्वेश्चन हैं। लास्ट जो वीडियो थी वहाँ पे मैंने आपके कुछ प्रश्नों के जवाब देने की कोशिश करी, जहाँ पे मैंने आपको अलग अलग ये न्यूज़पेपर की कटिंग भी दिखाई कि ये जो रिक्रूटमेंट नोटिस है ये जेन्युइन है। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि ये जो कॉन्टैक्ट नंबर आप यहाँ पे देख रहे हो, तो दिन के टाइम क्या हो रहा है कि ये कॉन्टैक्ट नंबर बिज़ी रहते हैं और शाम के टाइम ये कॉन्टैक्ट नंबर या सुबह आप ट्राई करोगे तो स्विच ऑफ हैं। और इसके अलावा एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि ये एड्रेस, तो इसका एड्रेस आपको गूगल मैप में मिल जाएगा। और अगर आप H P S C D C की वेबसाइट विज़िट करते हो तो वहाँ पे मैं आपको लगातार बता रहा हूँ कि आउटसोर्स मैन पावर का एक ऑप्शन है, तो वहाँ पे आप जैसे उसको ओपन करोगे तो वहाँ पे आपको पूरा एड्रेस, ये नाम देखने को मिल जाएगा। और इसमें आप मैप में भी देख सकते हो, मंडी में ये मतलब Beas infra build private limited है और आपको इसकी जो लोकेशन है वो देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा हम बात करने वाले हैं कि एक और प्रश्न जो बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है कि ये सिर्फ वैकेंसी क्या मंडी डिस्ट्रिक्ट के लिए है और बाकी डिस्ट्रिक्ट में हमें कब देखने को मिलेगी। तो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसा कि मतलब ये इस तरह की वैकेंसी नहीं है कि सिर्फ मंडी डिस्ट्रिक्ट के जो कैंडिडेट हैं वही इंटरव्यू में जा सकते हैं। एक तरह की ये ओपन रिक्रूटमेंट है। और बाकी इसमें क्या है कि जैसे जो कोई यहाँ पे सिलेक्ट होगा तो उनको सिर्फ जो मतलब अपॉइंटमेंट मिलेगी वो मंडी डिस्ट्रिक्ट में जहाँ जहाँ पे वैकेंसी होगी वहीं पे उनको अपॉइंटमेंट दी जाएगी। और इसमें बाकी कंफर्मेशन के लिए क्या है कि अगर आप एनएचएम ऑफिस शिमला कॉल करोगे तो उनको इस बारे में कुछ पता ही नहीं है, उनका कहना है कि हमने आगे प्रोसीड कर दी है। अगर आप H P S C D C में कॉल करोगे उनको भी कुछ पता नहीं है। और ये Beas infra build private limited के दो ये कॉन्टैक्ट नंबर हैं। इसके अलावा एक नंबर आपको गूगल मैप्स पे मिलेगा, वो भी स्विच ऑफ है। तो यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए आपके पास कोई भी सोर्स नहीं है, लेकिन यहाँ से एक ऑप्शन यही बचता है कि हो सकता है आपको अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग रिक्रूटमेंट ये देखने को मिलेगी। मैं बहुत कोशिश पिछले दो तीन दिन से कर रहा हूँ कि एक बार इनसे कांटेक्ट हो पाए। मेरे कुछ प्रश्न थे जहाँ पे मैं पूछना चाहता था कि ये जो पोजीशन इन्होंने मेंशन करी है तो इसमें क्वालिफिकेशन कौन बताएगा। वैसे तो क्वालिफिकेशन पता कर सकते हैं अगर आप एनएचएम की पिछली दो बार की रिक्रूटमेंट हिमाचल में देखोगे तो ये जो यहाँ पे पोस्ट लिखी हुई है ये सभी उस रिक्रूटमेंट में निकली थी, तो वहाँ से आपको क्वालिफिकेशन का तो पता चल जाएगा। लेकिन एक रिक्रूटमेंट का एक तरीका होता है, अगर आप आउटसोर्स भर्ती भी निकाल रहे हो तो उसमें कुछ इस तरह से निकालो कि जो लोग इतनी दूर इंटरव्यू के लिए पहुंचेंगे। अब यहाँ पे मैं बोल दूं कि आप अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से भी यहाँ पे इंटरव्यू के लिए जा सकते हो। आगे जब आप इस डेट पे वहाँ पे पहुँचो पता चले कि इसमें तो सिर्फ मंडी डिस्ट्रिक्ट के ही मतलब इंटरव्यू में जा सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं। बाकी कोशिश करते हैं, अभी एक दो दिन है ताकि अगर पता चल पाता है तो आपको मैं ज़रूर जानकारी दूंगा। बाकी ये चीज़ मैंने आपको बता दी कि ओपन ये एक तरह की अपॉइंटमेंट है और हमने भी कभी तक ऐसा नहीं देखा कि हेल्थ डिपार्टमेंट में नेशनल हेल्थ मिशन से बहुत सारी रिक्रूटमेंट जो है वो पहले भी निकली है। उसमें ऐसा ही होता था कि एक तरह की ओपन भर्ती रहती थी। फिर और इसमें एक चीज़ ये ऐसी कर देते हैं कि जो सिलेक्टेड कैंडिडेट होते हैं उनको उन्हीं की डिस्ट्रिक्ट में ज्वाइनिंग जो है वो दी जाती है। कुछ इस तरह की है। तो आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। एड्रेस के बारे में मैंने आपको बता दिया, रिक्रूटमेंट नोटिस के बारे में आपको बता दिया, कॉन्टैक्ट नंबर सारे स्विच ऑफ हैं, दिन में ट्राई करोगे तो बिजी आएगा। पोजीशन आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं तो यही चाहता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग एनएचएम में कांटेक्ट करिए, HPSCDC में कांटेक्ट करिए, ताकि उनको पता चले कि इस तरह की ये क्या तरीका है एक एडवर्टाइजमेंट का। ये मतलब क्या, फिर वही बात आ जाती है कि अब क्या बोलें इस सिस्टम को। ये सिस्टम पिछले अठारह बीस महीनों से ख़राब हो चुका है और ये धीरे धीरे और ख़राब होता जा रहा है। इसके बारे में बात करेंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।